बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, राजनीतिक रणनीतिकार प्रशांत किशोर, उपेंद्र कुशवाहा, आरसीपी सिंह सरीखे नेताओं को पार्टी से बाहर का रास्ता दिखाने के बाद अब एक और बड़े जदयू नेता को बाहर का रास्ता दिखाने की तैयारी में है, जिन्हें जल्द ही जदयू से बाहर का रास्ता दिखाने की नीतीश कुमार की तैयारी है और जिनके खिलाफ जदयू ने एक तरह से मोर्चा ही खोल दिया है। वे कोई आम नेता नहीं बल्कि राज्यसभा के जदयू सांसद हैं और तो और वे दूसरी बार राज्यसभा के उपसभापति भी हैं। उनका एक परिचय एक वरिष्ठ और संवेदनशील पत्रकार का भी रहा है और झारखंड के साथ तो उनका करीबी का रिश्ता रहा है। नाम है harivansh narayan singh. तो सवाल है कि राज्यसभा के उपसभापति व जदयू के राज्यसभा सांसद harivansh narayan singh ने ऐसा क्या किया कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के वे निशाने पर आ गए। असल में यह पूरा मामला नए संसद भवन के उद्घाटन कार्यक्रम से जुड़ा है। बीते 28 मई को जब नए संसद भवन का उद्घाटन हुआ और जिसका बहिष्कार कांग्रेस, राजद व जदयू समेत लगभग सभी विपक्षी दलों ने किया, उसी उद्घाटन कार्यक्रम में जदयू सांसद harivansh narayan singh मौजूद थे। बस फिर क्या था, नए संसद भवन के उद्घाटन कार्यक्रम में उनकी इस उपस्थिति को पार्टी के खिलाफ माना गया। विद्रोही खेमे से आवाज आनी शुरू हुई कि हरिवंश पार्टी लाइन से आगे बढ़कर काम कर रहे हैं। अब नए संसद भवन में उनकी उपस्थिति का मामला तुल पकड़ता जा रहा है, जिसको लेकर जदयू का कहना है कि जब नीतीश कुमार ने सार्वजनिक तौर पर नए संसद भवन के उद्घाटन कार्यक्रम का बहिष्कार किया तो हरिवंश उस कार्यक्रम में कैसे चले गए। जदयू का कहना है कि harivansh narayan singh ने अपनी जमीर बेच दी है। जदयू के प्रवक्ता नीरज कुमार ने कहा कि हरिवंश ने राजनीति के साथ-साथ पत्रकारिता को भी कलंकित किया है। जहां राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का अपमान किया गया हो, उस कार्यक्रम में चले जाना कहीं से भी उचित नहीं है। खैर, ये पहली बार नहीं है, ये पहली मर्तबा नहीं है जब जदयू के किसी नेता को दरकिनार करने के लिए पार्टी की तरफ से ऐसे मोर्चे खोल दिए हों। जानकारी हो कि जदयू के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रहे प्रशांत किशोर व पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे आरसीपी सिंह व नेता उपेंद्र कुशवाहा को पहले दरकिनार करने के लिए ऐसे ही पार्टी नेताओं ने मोर्चे खोल दिए थे। फिर अचानक से उन सब की एक दिन छुट्टी कर दी गई। यह बात तो सर्वमान्य है कि नीतीश के बाद JDU में नंबर दो पर कोई नेता टिक नहीं पाता है, चाहे वो प्रशांत किशोर हो, आरसीपी सिंह हो, उपेंद्र कुशवाहा हो या फिर अब हरिवंश। नीतीश के स्टैंड से एक कदम भी आगे बढ़ाना पार्टी में नीतीश कुमार के खिलाफ विद्रोह माने जाने का पुराना इतिहास रहा है। नीतीश कुमार के बारे में जनता सब जानती है, पर तुरंत तुरंत चर्चा में आए हरिवंश के बारे में बहुत कम मालूम पड़ता है। इसी बहाने एक कहानी harivansh narayan singh की भी जान लीजिए, जो बहुत ही दिलचस्प है। साल 2000 के आसपास की बात है, तब झारखंड के प्रतिष्ठित अखबारों में से एक अखबार प्रभात खबर के सभी संस्करणों में एक आचार संहिता छपती है। अखबार के प्रधान संपादक की तरफ से इस आचार संहिता में बतलाया गया था कि अखबार का कोई भी पत्रकार किसी तरह का कोई गिफ्ट नहीं लेगा। हालांकि पत्रकारों को अक्सर मिलने वाले कलम और डायरी लेने की छूट दी गई थी। कहानी अब यही मोड़ लेगी और आपको थोड़ा चौंकना होगा।
असल में प्रभात खबर के सभी संस्करणों में छपी इस आचार संहिता को तब अखबार के तत्कालीन प्रधान संपादक रहे harivansh narayan singh ने ही तैयार कराया था। बतौर प्रभात खबर के प्रधान संपादक हरिवंश ने ही इसे अखबार के सभी संस्करणों में छापने के आदेश दिए थे। प्रभात खबर के रांची संस्करण के स्थानीय संपादक रहे बैजनाथ मिश्र को इस आचार संहिता के छपने के कुछ सालों बाद ही झारखंड के नवगठित सूचना आयोग का आयुक्त बना दिया गया। कानाफूसी शुरू हुई कि प्रभात खबर के प्रधान संपादक हरिवंश के आचार संहिता का यह तो साफ-साफ उल्लंघन है। यह भी कहा गया कि बैजनाथ मिश्र को प्रधान संपादक हरिवंश अब उन्हें कोई जगह नहीं देंगे, लेकिन हरिवंश जी बतौर प्रधान संपादक उन्हें कुछ नहीं बोले। प्रभात खबर के दफ्तर में वे जिस केबिन में बैठते थे वह केबिन उन्हीं के लिए आरक्षित रही। वे सूचना आयुक्त होते हुए भी प्रभात खबर के दफ्तर आते रहे, वहां बैठते रहे और अपने हिसाब से संपादकीय निर्देश भी देते रहे। बाद के सालों में हरिवंश भी जदयू में शामिल हो गए और जदयू की तरफ से उन्हें लोकसभा सांसद भी बनाया गया। यानी जिस हरिवंश ने बतौर प्रभात खबर के प्रधान संपादक अखबार में आचार संहिता छापने का आदेश दिया कि कोई पत्रकार गिफ्ट नहीं लेगा, वे खुद जदयू के पॉलिटिकल गिफ्ट से राज्यसभा के सांसद और दूसरी बार राज्यसभा के उपसभापति बन गए। ज्ञातव्य हो कि पहली बार सांसद बनने के बाद हरिवंश ने प्रभात खबर में एक लेख लिखकर अपनी संपत्ति का ब्यौरा दिया था, जो तब करोड़ के आसपास था। आज उसी संवेदनशील पत्रकार, जदयू सांसद व राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश की संपत्ति कुछ करोड़ से कई करोड़ पहुंच चुकी है। खैर, ये तो एक किस्सा था, बाकी का भी किस्सा कभी और सुनाएंगे। फिलहाल खबर तो यही है कि अब हरिवंश को जदयू ने दरकिनार करने का मन बना लिया है। आपको ये खबर कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। इसके साथ ही इस वीडियो को अन्य लोगों तक शेयर करें। बाकी आप हमारे नए दर्शक, नए श्रोता हैं तो इंतहाई अदब के साथ दरखास्त गुजार है कि आप हमारे इस पते को सब्सक्राइब कर लें और इसके साथ ही जो रिंग वाला बेल है, घंटा है, उसे भी दबा दें ताकि जब हमारी वीडियोस आए तो आपको उसका नोटिफिकेशन भी समय पर मिलता रहे। बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आप चाहते हैं कि हमारे वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बिना देरी के मिलता रहे तो आप इस चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब जरूर कर लें। बाकी आप हमारे काम को लेकर कोई सुझाव हमें देना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में आप सादर आमंत्रित हैं। इसके अलावा हमारे वीडियोस आपको अलग-अलग ठिकानों जैसे फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर भी देखने को मिलेंगे, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिए गए हैं। शुक्रिया।